अब लास्ट वीडियो में हमने क्रिएट किया था एक एज़्योर का रिसोर्स ग्रुप और उस रिसोर्स ग्रुप में हमने क्रिएट किया था एक एज़्योर बैच अकाउंट ठीक है? अब इस बैच अकाउंट के अंदर हमें क्रिएट करने हैं पूल्स और उस पूल को हम कुछ टास्क देंगे करने के लिए, क्योंकि एज़्योर बैच सर्विस का काम ही वही है कि कोई भी काम को इन्हें बैच करना, ठीक है? तो हमारे पास ये रहा जो बैच अकाउंट हमने लास्ट टाइम क्रिएट किया था, इसमें हमें पूल्स क्रिएट करने हैं। पूल्स जैसे कि मैंने लास्ट टाइम बताया था कि मान लो कि ये एक ग्रुप ऑफ़ वर्चुअल मशीन की तरह है तो पूल को क्रिएट करने के लिए यहाँ पे लेफ़्ट साइड में पूल्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आएगा ऐड का ऑप्शन, ऐड पे क्लिक करो और सबसे पहले हम एक आईडी दे देंगे पूल को, तो पूल को आईडी दे देता हूँ न्यू पूल, ओके। और डिस्प्ले ऑप्शनल है, आइडेंटिटी हम नन ही रखेंगे। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है इमेज टाइप, मार्केट प्लेस को ही मैं रहने दूंगा क्योंकि जो हम इमेज को हम एक वर्चुअल मशीन की तरह मानते हैं, एक वर्चुअल मशीन जिसमें कुछ चीज़ें ऑलरेडी कॉन्फ़िगर्ड है। जैसे कि आपके लैपटॉप में जो विंडोज़ आता है वो आपके ओ ओ ई एम यानी कि अगर एच पी का लैपटॉप है तो एच पी का जो विंडोज़ 10 इमेज है वो आपके लैपटॉप में डाल देते हैं। उसी तरह ऑलरेडी बहुत सारे वर्चुअल मशीन्स प्री कॉन्फ़िगर्ड है मार्केट प्लेस में और हम उनमें से एक को क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पे पब्लिशर पब्लिशर कैनोनिकल, डेबियन, ये सारे लिनक्स वाले हैं और ये भी I guess कुछ लिनक्स के हैं, बट हम विंडोज़ वाले सिस्टम को अब इस बार हम देखने वाले हैं। तो मैं एक Windows Microsoft Windows server publisher को सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट कर दिया मैंने विंडोज़ सर्वर। और यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास एस के यूज़ चूज़ करने का। अब ये एस के यू बस हमारे वर्चुअल मशीन का साइज़ और क्या चीज़ें उस है उसके अंदर उसके हिसाब से यहाँ पे सेट की गई है। मैं बस यहाँ पे सबसे छोटा जो भी है मैं वो सिलेक्ट कर लूँगा लेटेस्ट में, हाँ ओके। उसके बाद मुझे डिस्क एनक्रिप्शन नहीं चाहिए, डेटा डिस्क भी नहीं चाहिए और ये लाइसेंसिंग चीज़ हम बाद में देख लेंगे क्या है। और अब याद है मैंने कहा था कि पूल को एक वर्चुअल मशीन की तरह कंसिडर कर लो, तो ये देखो आपको इससे वो डाउट क्लियर हो गया होगा क्योंकि हम यहाँ पे वर्चुअल मशीन के सीपीयू और रैम को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जो वर्चुअल मशीन का साइज़ है वो वन सी पी यू और one point eight G B memory वाला सेट कर देता हूँ और जो डेडिकेटेड नोड्स है वो दो इसलिए क्योंकि मुझे दो चाहिए, मतलब इस साइज़ के दो नोड्स चाहिए, ठीक है। ये ज़ीरो ही रहने देता हूँ और रिसाइज टाइम आउट भी यही रहेगा। स्टार्ट टास्क इसको डिसेबल ही रखते हैं और बाकी सभी ऑप्शंस को एज इट इज़ इस बार रख देते हैं, ठीक है। और मैं कर देता हूँ क्रिएट। तो नेटवर्किंग वगैरह हर एक चीज़ हमें क्रिएट करके मिल मिल जाएगी। मैं बस ओके कर देता हूँ।
अब ये मेरा पूल क्रिएट हो चुका है। अब मैं इस पूल पे क्लिक कर देता हूँ। अब अपना जो ये पूल है, मैंने ये न्यू पूल को क्रिएट कर लिया है सक्सेसफुली। अब इन पूल से, इस पूल में जो भी नोड्स है, मुझे उन नोड से कुछ काम करवाने हैं, ठीक है। अब काम करवाने को हम बोलते हैं जॉब, तो हम यहाँ पे करेंगे ऐड जॉब। जॉब को एक आईडी दे देते हैं न्यू जॉब, और पूल यही हमारा न्यू पूल, एंड ये सब ऑप्शंस डिफ़ॉल्ट हम रखते हैं, मोड डिफ़ॉल्ट, मोड डिफ़ॉल्ट। अब ये न्यू जॉब क्रिएट हो चुका है। इसमें हम आ गए हैं टास्क्स वाले टैब में, और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कोई भी टास्क नहीं है, तो हम एक न्यू टास्क क्रिएट कर देंगे। यहाँ पे मैं दे देता हूँ new task, display name as it is, और कमांड लाइन। कमांड लाइन में आप चाहो तो कुछ भी काम करवा सकते हो इससे। तो वो कमांड को मैं पहले फॉर्म कर लेता हूँ, C M D slash C। ये एक न्यू कमांड विंडो ओपन कर देगा, और जिसके अंदर मैं करना चाहता हूँ एको हेलो वर्ल्ड। अब ये हेलो वर्ल्ड प्रिंट करने के बाद मैं चाहता हूँ कि वो 60 सेकंड तक वेट करे, तब मुझे पता चलेगा कि हाँ काम कितना हुआ है। तो मैं कर देता हूँ टाइम आउट स्लैश टी और 60 सेकेंड। अब वो इस तरह एक मिनट तक काम करेगा, ठीक है। आ, मैंने एको की स्पेलिंग रॉन्ग लिखी, लेकिन हाँ वो इस तरह से पहले एक हेलो वर्ल्ड प्रिंट करेगा और वो 60 सेकंड तक रुकेगा। तो मैं ये इस कमांड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एज it is, और इसको मैं पेस्ट कर दूँगा इस कमांड लाइन में, और मैं इसको ठीक कर देता हूँ एको को। अब बाकी सब चीज़ को भूल जाना है, जब हम एडवांस चीज़ें करेंगे तब हम इनको हाथ लगाएंगे, ठीक है। अभी बस हम एज it is रखते हैं और क्रिएट क्लिक कर देते हैं सबमिट पे। अब हमारा ये टास्क क्रिएट होके तैयार है और वो कुछ ही देर में यहाँ पे रन हो जाएगा। एंड रन होने के बाद हमें आ, उसकी जो स्टेटस है, उसका जो रिज़ल्ट है, हमें वो देखने को मिलेगा। ओके, तो आ, मेरे अकाउंट के लिमिटेशन की वजह से आ, मेरा पूल क्रिएट नहीं हो पा रहा था, ठीक है। उसके लिए मैंने बस जाके जो वीएम का साइज़ था वो मैंने चेंज कर लिया। वो अब इस बार आके देखोगे ना तो वो है अराउंड ये वाला साइज़ है ए वन we to. इसमें around one point eight G B वाला दो जी बी का रैम है और एक कोर का सी पी यू है, ठीक है। बस वही चेंज किया मैंने और कुछ चेंज नहीं किया। अब सिमिलरली मुझे फिर से जाके वो जॉब्स क्रिएट करने पड़ेंगे। और यहाँ ये अभी एलोकेशन स्टेट ये रिसाइजिंग दिखा रहे हैं। एक बार ये रिसाइजिंग कंप्लीट हो जाएगा तो ये फिर स्टेडी स्टेट में दिखाएगा।
सो, अब हमने पूल तो क्रिएट कर लिया बट पूल से कुछ काम करवाना है राइट हमारे पूल के अंदर हमारे पास नोड्स है हर एक नोड अपने आप में एक वर्चुअल मशीन है वो भी, भी स्टार्ट हो रही है ठीक है? और उन इन नोड से हमें कुछ काम करवाना है। तो काम करवाने को हम बोलते हैं जॉब और इसलिए हम कर देंगे मतलब नए जॉब्स ऐड कर देंगे। तो हम लिखते हैं न्यू जॉब्स क्लिक कर दिया ओके पे, ये न्यू जॉब क्रिएट हो जाएगा। अब ये एक जॉब है, एक ग्रुप की तरह। अब एक जॉब में हम कई सारे टास्क ऐड कर सकते हैं। तो मैं एक सिंपल सा टास्क ऐड कर दूंगा न्यू टास्क करके, और मैं एक कमांड लिखता हूँ। वो कमांड मैंने एक बार प्रैक्टिस कर लिया है, वो कमांड है ये। ये कमांड बस हेलो वर्ल्ड प्रिंट करेगी और 60 सेकंड तक रुकेगी। तो बस इतना ही है ये कमांड में। और हम बाकी सारे ऑप्शंस को एज it is रखते हैं और मैं क्लिक कर देता हूँ सबमिट पे। तो मेरा ये जॉब क्रिएट हो जाएगा और कुछ देर में एग्जीक्यूट भी हो जाएगा। तो यहाँ पे देख रहे हो ये न्यू टास्क है, वो अभी एक्टिव स्टेट में है। आप देखोगे इसके अंदर इस पर क्लिक करके तो वो हमें दिखाई देगा कि वो एक्टिव स्टेट में है। कुछ देर में ये प्रिपेयरिंग पे चला जाएगा, फिर रनिंग और फिर कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ये वाला इस पे टास्क जो है वो भी एग्जीक्यूट हो रहा है। तो यहाँ पे रनिंग स्टेट में है वो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो it is, अब ये आइडल स्टेट में आ गया, मतलब अपना जो एक टास्क था वो एक बार एग्जीक्यूट हो चुका है। और यहाँ पे देखो न्यू जॉब्स वाला था जॉब और न्यू टास्क, ये एक बार एग्जीक्यूट हो, हो चुका है एक बार। तो यही दिखाना था मुझे कि हम किस तरह से एक टास्क को क्रिएट करते हैं, एक जॉब क्रिएट करते हैं और हमारा वो जॉब रन होता है। सो I hope कि इस वीडियो से आपने ये सीख लिया होगा। यहाँ पे बहुत छोटे छोटे टास्क मैंने, मतलब बहुत ही छोटे टास्क मैंने एक कमांड प्रॉम्प्ट की मदद से परफॉर्म किया है। बट आप चाहोगे तो ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड और कॉम्प्लेक्स टास्क करने की काबिलियत रखता है Azure Batch Service, ठीक है। तो I suggest कि आप जाओ और इसके साथ प्रैक्टिस करो बैच सर्विस के साथ, और देखो इसके साथ आप और क्या-क्या कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम Azure Batch Service को एक्सप्लोर करेंगे विजुअल स्टूडियो कोड के साथ। एक सैम्पल हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम हम एक एग्जीक्यूट करके देखेंगे और समझेंगे उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो फिर आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मज़े करो, ठीक है। चलो फिर बाय।